Hallelujah, happy Easter, आमीन। यीशु मसीह का पुनरुत्थान आपको मुबारक हो। हालेलुया। प्रभु आपसे बहुत प्यार करता है। Hallelujah, hallelujah. आज का दिन बहुत अद्भुत है। थोड़ा सा आवाज़ कम करिए। Praise the Lord, hallelujah. हम सब एक मन और एक दृष्टिकोण के संग यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं। Hallelujah, praise the Lord. जब भी हम कलीसिया में आए तो हमारा मन एक मन होना चाहिए। आमीन। क्या मन होना चाहिए? कि प्रभु में बढ़ना है, प्रभु से मिलना है, प्रभु की वाणी को सुनना है, प्रभु की वाणी को समझना है। यही हमारा मन होना चाहिए कि आज प्रभु मेरे लिए क्या बात करेगा। आमीन। वो हमारा जीवित परमेश्वर है। आप सच मैं आपको बताऊं, उसने आपको चुना हुआ है और वो आपको कलीसिया में क्यों बुलाता है? ताकि वो आपको बता सके कि उसके मन में आपके लिए क्या है। इसलिए हर वचन कीमती है। जो वचन परमेश्वर मुझे देता है, उस वचन को जब मैं परमेश्वर की पवित्र आत्मा की अगुवाई में जब आपसे बोलता हूं, तो आप उस वचन को लीजिए, ग्रहण करिए उसी विश्वास के साथ। हम सिर्फ चंगाई के लिए ना आए। ये बहुत बड़ी गलतफहमी है कि हम यीशु मसीह को सिर्फ चंगाई के दाता के रूप में ही हम देखते हैं या प्रॉस्पेरिटी के रूप में ही देखते हैं। वो यीशु मसीह है। सबसे बड़ी चंगाई क्या है? कि हम पूरी तरीके से उसके स्वरूप और उसकी समानता में हो जाएं। आपको पता है, जब हम मसीह में आते हैं और जब मसीह बन जाते हैं तो हमारी एक दृष्टि पाप की तरफ क्या होती है? हमें पाप से नफरत करनी है। हालेलुया। जिस तरीके से परमेश्वर पाप से नफरत करता है। आपको जानना चाहिए कि पाप क्या है। झूठ बोलना पाप है, दोष लगाना पाप है, किसी के लिए गलत भावना मन में रखना पाप है। जब तक आप पाप से नफरत नहीं करेंगे तब तक आप पूरी तरीके से परमेश्वर को समझ नहीं पाएंगे और उसके प्रेम को आजमा नहीं पाएंगे। Praise the Lord. हमें वो जीवन जीना है कि पवित्रता का आशीष हमारे ऊपर रहे, शुद्धता हम में बनी रहे, चाहे देखने के द्वारा, चाहे सुनने के द्वारा, चाहे बोलने के द्वारा। हालेलुया, आमीन।
आज ईस्टर है। आज के दिन यीशु मसीह मुर्दों में से जिंदा हो गए थे। हालेलुया, आमीन। यीशु मसीह जिंदा हो गए थे 2024 साल पहले, ताकि हम आजाद हो जाएं। हालेलुया। यीशु मसीह मर के जिंदा हुए। हालेलुया। आप जब मसीह में आते हैं आप क्या करते हैं पता है आपको? आप जब मसीह में आते हैं आप सबसे पहले आप क्या करते हैं? आप भी बपतिस्मे के द्वारा मरते हैं। हालेलुया। क्रूस हमें क्या दिखाता है? क्रूस हमें बताता है कि जिस तरीके से यीशु मसीह मर के जिंदा हुए थे, उसी तरह हम भी बपतिस्मे के द्वारा मर के जिंदा होते हैं। पुनरुत्थान क्या है? पुनरुत्थान वो शक्ति है जिसमें यीशु मसीह ने मौत को हरा दिया, शैतान का नाश किया, शैतान को हरा दिया, निश्चल कर दिया, निर्बल कर दिया उसने शैतान को। और वही अधिकार, वही शक्ति क्रूस के द्वारा, उद्धार के द्वारा, पुनरुत्थान के द्वारा परमेश्वर ने हमको दी है। यही तो उसकी विजय है, यही हमारी विजय है, यही हमारी सफलता का राज है, यही हमारी शांति है, यही हमारा आनंद है, हमारा सुख है कि हम यीशु मसीह के नाम से विजयी हैं, पवित्र हैं। हालेलुया। और उसके योग्य हैं हम। आज का दिन बताता है कि हम यीशु के योग्य हैं। बोलिए, आज का दिन बताता है कि हम यीशु के योग्य हैं। मरकर जिंदा होकर उसने बताया है कि तुम धर्मी हो। हाँ बहन, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. अगर वो सिर्फ मरता और जिंदा नहीं होता तो हमारी गवाही बेकार थी। Hallelujah, praise the Lord. आज का दिन बताता है कि परमेश्वर की योजनाएं अद्भुत हैं। और यीशु मसीह जब क्रूस पर मरकर तीन दिन के बाद जिंदा हुआ तो बताया जाता है, तो प्रकट होता है कि परमेश्वर की योजनाएं सफल हुई, परमेश्वर की योजनाएं पूरी हुई। क्यों यीशु मसीह धरती पर आया? क्यों यीशु मसीह एक मनुष्य के रूप में धरती पर आया? Praise the Lord. ताकि वो मानव के रूप में हमारी तरह रहे। हालेलुया। जिस तरीके से परमेश्वर की योजनाएं एक मानव के लिए हैं, उन योजनाओं को यीशु मसीह ने अपने ऊपर लिया और उनको सफल बनाया।
इसलिए यीशु मसीह ने कहा है, यीशु मसीह ने परमेश्वर की इच्छा पूरी करते हुए अपना पूरा जीवन बिताया कि मैं यहां पर इसलिए हूं कि ताकि मैं अपने पिता की इच्छा पूरी कर सकूं। Praise the Lord. और जब वो क्रूसीफाइड हुआ, Bible कहती है फिलिप्पी दो का सात कि वो इतना दीन हो गया, इतना नम्र हो गया कि उसने इसने आज्ञा मानी कि उसने मृत्यु की, क्रूस की मौत को स्वीकार कर लिया। Hallelujah, praise the Lord. यीशु मसीह क्रूसीफाइड क्यों हुए? यीशु मसीह क्रूस पर क्यों मरे? हमारे पापों के लिए। उन्होंने कोई पाप नहीं किया था, यीशु मसीह ने कोई पाप नहीं किया मेरे भाई। आज का दिन बताता है कि परमेश्वर कितना महान है, परमेश्वर की योजनाएं कितनी अद्भुत हैं, परमेश्वर की कृपा कितनी है कि उसने हमें पाने के लिए अपने इकलौते पुत्र का बलिदान किया। उसने हमारे पापों को यीशु मसीह के ऊपर दिया क्रूस पर। Praise the Lord. हमारे पापों को क्रूस पर लिया यीशु मसीह ने ताकि हम शुद्ध हो जाएं, और उसने हमें पवित्र किया। लेकिन जरा सोचिए कि 2024 साल पहले यीशु मसीह ने हमारे पापों को अपने ऊपर लेकर हमें पवित्र किया और खुद मृत्यु, खुद मृत्यु की सजा भुगती। आप जानते हैं, अगर आप आज भी पाप करते हैं तो आप यीशु को क्रूस पर चढ़ाते हैं। अगर आज भी आपके मन में स्वार्थ है तो आप यीशु को क्रूस पर चढ़ा रहे हैं। अगर आप आज भी आपके मन में लालच है तो आप यीशु को क्रूस पर चढ़ा रहे हैं। किसने चढ़ाया था यीशु मसीह को क्रूस पर? आपके पापों ने, मेरे पापों ने। लेकिन अगर इतना जानने के बाद भी हम अगर दोबारा पाप करते हैं तो हम यीशु मसीह को क्रूस पर चढ़ाने की कोशिश करते हैं। Hallelujah, praise the Lord. मैं आज का वचन शुरू करने से पहले वो प्रार्थना के बारे में हम बताएंगे। हालेलुया, जो यीशु मसीह ने प्रार्थना की थी यूहन्ना सत्रह एक से छह के बीच में। देखिए, एक पिता अपने पुत्र से क्या बात करता है। Praise the Lord. उद्धार, रिजरेक्शन, ईस्टर का मतलब क्या है? Hallelujah, praise the Lord. पढ़िए बेटा, पढ़िए सत्रह का एक से छह, जॉन सेवनटीन वन टू सिक्स।
यीशु ने ये बातें कही और अपनी आंखें आकाश की ओर उठाकर कहा, हे पिता, वह घड़ी आ पहुंची है, अपने पुत्र को महिमा कर कि पुत्र भी तेरी महिमा करे।
हाँ, Praise the Lord, hallelujah. यीशु मसीह को मरियम की कोख में डालकर परमेश्वर की योजना का शुरुआत होती है, उसका आगाज होता है। मरियम जो कि पवित्र थी, हालेलुया, आदम के द्वारा पाप इस धरती पर आया और वो पाप हम सब जितने भी जगत के प्राणी हैं उन सब, वो पाप उन सब में आ गया, हम सब में आ गया, हम सब में पाप का बीज आ गया। उस बीज को निकालने के लिए यीशु मसीह ने, परमेश्वर ने अपने इकलौते पुत्र को धरती पर भेजा मानव रूप में। लोकी मरियम की कोख में आया। मरियम जो कि कुंवारी थी, पवित्र थी, उसके अंदर पाप का बीज नहीं था, इसलिए मरियम की कोख से यीशु मसीह ने जन्म लिया, किसी मनुष्य के द्वारा नहीं, पवित्र आत्मा के द्वारा। यह है परमेश्वर की योजना की शुरुआत। हालेलुया। वैसे तो ये योजना बहुत साल, बहुत सालों पहले शुरू हो गई थी, लेकिन नए नियम को अगर हम देखते हैं तो यीशु मसीह का जन्म मरियम की कोख के द्वारा हुआ, ताकि वो पवित्रता का आशीष लेकर रहे, ताकि मरियम से जन्म के बाद उसमें पवित्रता का आशीष रहे। और जब यीशु मसीह का तैंतीस साल, तीस साल में जब उनका बपतिस्मा हुआ तो पवित्र आत्मा उनको कहां ले गया?
जंगल में।
जंगल में ले गया, ताकि उनकी परीक्षा हो, ताकि यीशु मसीह की परीक्षा हो। क्यों यीशु मसीह की परीक्षा करना चाहता था? पवित्र आत्मा चाहता था कि यीशु की परीक्षा हो। परमेश्वर चाहता है कि मेरे बच्चों की परीक्षा हो ताकि मेरे बच्चे सशक्त हो जाएं।
Amen, amen.
Hallelujah, Praise the Lord.
Hallelujah. Praise the Lord.
सोने को जितना हम आग में तपाएंगे उतना ही वो चमकेगा।
Amen, amen.
कभी भी परीक्षा में डरिए मत। अगर आपके जीवन में परीक्षा आती है, दुख आता है, आजमाइशें आती हैं, कभी मत डरिए। विश्वास करिए कि यीशु मसीह का आशीष आपके साथ है।
Yes, amen, amen. Hallelujah.
Hallelujah. परमेश्वर आपके जीवन में काम कर रहा है। परमेश्वर की अद्भुत यो-, योजना आपके जीवन में है। Hallelujah, praise the Lord. इसीलिए जब यीशु मसीह ने बपतिस्मा लिया तो पवित्र आत्मा उन्हें रेगिस्तान में ले गया। हालेलुया। वहां पर शैतान ने उनकी परीक्षा की। शैतान क्या देखना चाहता था? शैतान क्या देखना चाहता था? उसने सुन लिया था कि परमेश्वर ने आकाशवाणी की है कि ये मेरा प्रिय पुत्र है और इससे मैं अति प्रसन्न हूं। वो जानता था कि परमेश्वर का पुत्र के रूप में धरती पर आया है। अब वो ये जानना चाहता था कि ये पुत्र कैसे काम करता है, कैसे काम करेगा धरती पर, ईश्वरीय सामर्थ्य से काम करेगा या मनुष्य के सामर्थ्य से काम करेगा। वो ये देखना चाहता था, इसलिए तो आया परीक्षा लेने के लिए। परीक्षा में क्या होता है? परीक्षा में शैतान जानता है कि आप कितने कमजोर हैं, आप किस चीज के लिए कमजोर हैं। हालेलुया, आमीन। परीक्षा में पास होना या फेल होना इस बात पर निश्चित करता है कि आप जिस चीज के लिए मजबूत हैं, आप जो चीज नहीं चाहते हैं, क्या वो कर रहे हैं? Hallelujah, praise the लॉर्ड। तो शैतान यीशु मसीह की परीक्षा करने के लिए रेगिस्तान पे गया और वो क्या देखना चाहता था कि यीशु मसीह कैसे जीवन जिएंगे, ईश्वरीय सामर्थ्य से जिएंगे या मनुष्य के सामर्थ्य से जिएंगे। Hallelujah, praise the Lord. और यीशु मसीह ने साबित कर दिया कि वो ईश्वरीय सामर्थ्य से उन्होंने जिंदगी नहीं जी, उन्होंने अलौकिक रूप से परमेश्वर के सामर्थ्य का उपयोग नहीं किया, उन्होंने पवित्र आत्मा के सामर्थ्य से जिंदगी को जिया। हालेलुया। जो पवित्र आत्मा हमको दिया गया है वही पवित्र आत्मा यीशु मसीह के पास था। Praise the Lord. और यीशु मसीह ने साढ़े तीन साल तक बताया कि परमेश्वर की इच्छा क्या है। हालेलुया। पिता से मिलवाने के लिए यीशु मसीह आया, पिता से मिलवाने के लिए, ताकि पिता कौन है। यीशु मसीह ने बताया कि पिता कौन है, तुमसे कितना प्यार करता है। परमेश्वर ने आपको अपनी समानता, अपने स्वरूप में रचा है, वो आपसे कितना प्रेम करता है। और उसने आपको पाने के लिए, आपको शुद्ध करने के लिए, आपको प्रभु के योग्य बनाने के लिए उसने अपने इकलौते पुत्र का, यीशु मसीह का बलिदान दिया। आपके पापों को उसने क्रूस पर अपने ऊपर लिया। पूरे जीवन भर यीशु मसीह बता रहा था कि परमेश्वर का प्यार समझो। आज भी Bible के द्वारा प्रभु क्या बताना चाहता है, उस पिता का प्यार कितना मनमोहक है, कितना अद्भुत है। हालेलुया। हमें कभी भी उसका प्यार नहीं भूलना चाहिए। आज भी परमेश्वर बताता है कि अगर हम उसके प्यार की शक्ति को समझेंगे ना, तो उसकी ज्योति हमारे अंदर हमेशा बनी रहेगी। हालेलुया। क्या दिया यीशु मसीह ने क्रूस के द्वारा हमको? वो ज्योति दी, हमें महिमा दी, हमें ऊंचा उठाया। Praise the Lord. आप सोचते हैं, आप समझते हैं कि आप इस योग्य थे, मैं इस योग्य था कि उसकी आत्मा मेरे अंदर आए। आप जानते हैं उसकी आत्मा के साथ चलने का मतलब? उसकी आत्मा, पवित्र आत्मा जो सृष्टि की रचना जिसने की, मुर्दों में से जिंदा करने वाली उसकी आत्मा थी, वो आत्मा हमारे और आपके अंदर है। आमीन। इस सच्चाई को मेरे भाई कभी मत भूलिए, इस सच्चाई को अपने अंदर बना के रखिए, क्योंकि यही सच्चाई आपके अंदर शक्ति देती है।
ईस्टर क्या बताता है कि जिस तरीके से यीशु मसीह उस आत्मा के द्वारा जिए, उसी तरीके से वो आत्मा जीवन के रूप में, ज्योति के रूप में परमेश्वर ने हमें दी है। हालेलुया। चेले नहीं समझ पाए थे जब तक उनको आत्मा नहीं मिली थी। Praise the Lord. Pentecost के दिन पवित्र आत्मा का सामर्थ उतरा और चौबीस का उनचास, लूका चौबीस का उनचास क्या कहता है? परमेश्वर ने कहा इंतजार कर, जब तक वो पवित्र आत्मा का वरदान तेरे ऊपर नहीं उतरता, तुम पर नहीं उतरता, तब तक तुम यरूशलेम में ठहरे रहो, परमेश्वर का काम मत करो। लूका चौबीस का उनचास।
और देखो, जिसकी प्रतिज्ञा मेरे पिता ने की है, मैं उसको तुम पर उतारूँगा, और जब तक स्वर्ग में सामर्थ न पाओ तब तक तुम इसी नगर में ठहरे रहो।
आज का विषय बहुत अच्छा है। यीशु मसीह ने अपने चेलों से कहा कि जब तक वो वरदान जो परमेश्वर ने तुम्हारे लिए कहा है, जो प्रॉमिस कहा है, वो जब तक तुम पर नहीं उतरता तुम यहीं ठहरे रहो। वो कब उतरा था? पिंतकोस्त के दिन। प्रेरितों का काम दो का चार। पिंतकोस्त के दिन जब यीशु मसीह उठा लिए गए, और ये जो चेले थे, ये जो चेले थे, ये ऊपरी कोठरी में जब से यीशु मसीह उठा लिए गए तब से बैठे मनन कर रहे थे, प्रार्थना कर रहे थे। यीशु मसीह ने कहा था कहीं मत जाओ जब तक तुम्हें पवित्र आत्मा नहीं मिल जाती, जब तक तुम्हें वो सामर्थ्य नहीं मिल जाता। मैं सच कह रहा हूं मेरे भाई मेरी बहन, हम मसीह जीवन को बिना उसकी आत्मा के नहीं जी सकते। हम नहीं जी सकते। हमारी समझ को खोलने वाले ही उसकी आत्मा है। हमारे अंदर यीशु को प्रकट करने वाला उसका आत्मा है। उसकी आत्मा की अगुवाई में ही हमें जीवन जीना है। अगर उसकी आत्मा है तो हमें सही तरीके से शिक्षा मिलेगी, बुद्धि मिलेगी, हमें ज्ञान मिलेगा। नहीं तो अज्ञानता की वजह से हम कई कई लोग पीछे हट जाते हैं। कई लोग पीछे हट जाते हैं, वो प्रभु को नहीं समझते हैं। आप यहां पर अगर सिर्फ अपनी चंगाई के लिए आए तो गलत आए हैं। Praise the Lord. मैं आपको बता दूं मेरे भाई मेरी बहन, अगर आपको कैंसर है तो आप स्वर्ग जा सकते हैं, लेकिन अगर आपके अंदर पाप है तो आप स्वर्ग नहीं जा सकते। आप बीमार हैं तो स्वर्ग जा सकते हैं। आपका जोड़ों में दर्द है, कंधे पे दर्द है, यहां दर्द है, वहां दर्द है, आप न, बिल्कुल निराश मत होइए, स्वर्ग आप जा सकते हैं। लेकिन अगर आपके अंदर पाप आया तो आप स्वर्ग नहीं जा सकते। Hello, praise the Lord. इसलिए हमें सबसे बड़ा क्या करना है कि हमें पाप से घृणा करनी है। हमें कहीं पाप ना आ जाए। शैतान किसी ना किसी रूप में आपके अंदर पाप को बोना चाहता है।
किसी ना किसी रूप में वो आपके अंदर पाप को बोना चाहता है। पति पत्नियों में पाप डालता है, घृणा डालता है, हालेलुया, लड़ाई झगड़ा डालता है, मन मुटाव डालता है, अहम डालता है, ईगो डालता है, क्रोध डालता है, वासना डालता है, ताकि आपके अंदर पाप आ जाए। मैं आपको सच कह रहा हूं, ये शैतान का तरीका है। हमें इसको समझना है, हमारे अंदर पाप ना आए। हमें पाप से घृणा करनी है। आज का रिजरेक्शन क्या बताता है? उसने मौत को हराया, उसने शैतान को हराया और सिंहासन पर बैठ गया। Praise the Lord. उसने पाप को हराया। और वही तीन अंधकार की शक्तियां, वही तीन जानवर जो हमारा शिकार करते हैं। आपको पता है आपको कौन वरगला रहा है? आपको अंधकार में कौन भेज रहा है? शैतान। क्यों भेज रहा है? क्योंकि आपके अंदर अज्ञानता है, आप समझ नहीं रहे। यीशु मसीह धरती पर क्यों आए? ताकि आपको ज्ञान की रोशनी दें, ताकि वो आपको बताएं कि जीवन क्या है, सत्य क्या है, मार्ग क्या है, ज्योति क्या है। इसलिए यीशु मसीह अपने पिता से कहता है, मुझे वो महिमा दे। Praise the Lord. और यीशु मसीह को परमेश्वर ने महिमा दी जब उसे मुर्दों में से जिंदा किया। हालेलुया। तीन दिन के बाद जिंदा किया। दूसरा पढ़िए सत्रह का दो, जॉन सेवनटीन टू।
क्योंकि तूने उसको सब प्राणियों पर अधिकार दिया कि जिन्हें तूने उसको दिया है उस सबको वह अनंत जीवन दे।
हालेलुया। परमेश्वर ने यीशु मसीह को सब पर अधिकार दिया है। ईस्टर रिजरेक्शन क्या बताता है? कि उसका सब पर अधिकार है। आकाश और धरती पर किसका अधिकार है? यीशु मसीह का। उसको सब पर अधिकार दिया है। अट्ठाईस का, अट्ठाईस का अठारह, मत्ती अट्ठाईस का अठारह अगर आप पढ़ेंगे। आमीन, हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। क्यों अधिकार दिया है? ताकि वो अधिकार परमेश्वर हमें दे। आज का दिन बहुत बहुमूल्य है, लेकिन आज का दिन आप सिर्फ रोटी खाएं और सब मिले, हेलो प्रेज द लॉर्ड और हैप्पी ईस्टर बोलने से मतलब नहीं होता है। उस दिन को समझिए, आज के दिन क्या हुआ था। आज के दिन को अपने अंदर जीवित करिए। आज के दिन परमेश्वर ने आपके अंदर वो ज्योति बोई थी जो आपके अंधकार को चीर कर आपको दर्शन देती है।
हालेलुया। तीसरा पढ़िए,
और अनंत जीवन यह है कि वे तुझ मात्र एकमात्र सच्चे परमेश्वर को और यीशु मसीह को जिसे तूने भेजा है जाने।
जाने। अनंत जीवन क्या है? कि हम उसको जाने, हम पिता परमेश्वर को जाने, हम यीशु मसीह को जाने। यीशु मसीह क्यों धरती पर आया? ताकि आप पिता को जाने। पिता ने यीशु मसीह को क्रूस पर बलिदान करके मौत पर, मौत पर विजय क्यों दिलाई, क्यों जिंदा किया? ताकि आप यीशु को जाने। हालेलुया। पवित्र आत्मा हमें क्यों दी? ताकि हम पवित्र आत्मा को जाना, पवित्र आत्मा के द्वारा हम यीशु को जाने। वो त्रिएक परमेश्वर है, हम उसको जाने कि वो कौन है। आमीन। वो कौन है? हम कभी ना भूलें, हम कभी ना भूलें मेरे भाई मेरी बहन, वही सर्वस्व है और कोई दूसरा नाम इस धरती पर नहीं है, कोई नहीं है। वही एक नाम यीशु मसीह है जिसको थाम कर हम जिंदगी की, जिंदगी की लड़ाई लड़ सकते हैं, हम आगे बढ़ सकते हैं। दूसरा कोई नाम नहीं है। यूहन्ना एक का एक पढ़िए, एक से चार पढ़िए। वो कौन है? यीशु मसीह कौन है?
आदि में वचन था और वचन परमेश्वर के साथ था
आदि में वचन था और वचन परमेश्वर के साथ था
और वचन परमेश्वर था।
और वचन परमेश्वर था। हालेलुया, आमीन। कौन है यीशु मसीह? वचन, शब्द था। परमेश्वर ने वचन के द्वारा सृष्टि की रचना की है। उत्पत्ति एक का तीन कहता उजियाला हो और उजियाला हो गया। आमीन। सृष्टि की रचना परमेश्वर ने वचन के द्वारा की है और वचन परमेश्वर था। और आगे दूसरा पढ़िए।
यही आदि में परमेश्वर के साथ था।
हाँ,
सब कुछ उसी के द्वारा उत्पन्न हुआ और जो कुछ उत्पन्न हुआ है उसमें से कोई भी वस्तु उसके बिना उत्पन्न नहीं हुई।
आमीन। हेलो, सब कुछ यीशु मसीह के द्वारा उत्पन्न हुआ है। आप जो सृष्टि में देखते हैं, सूरज, चांद, सितारे, हवाएं, पेड़, पौधे, पहाड़, जितना कुछ भी आप देखते हैं वो सब कुछ यीशु मसीह के द्वारा उत्पन्न हुआ और इन सारी चीजों में यीशु मसीह है। आमीन। कुछ भी यीशु मसीह के बिना नहीं है। इसलिए अपने आप को कभी भी यीशु से अलग मत करिए। आप अलग हो ही नहीं जाएंगे, हो ही नहीं पाएंगे आप।
अगर शैतान आपके मन में संदेह लाता है तो उससे पूछो कि मैं कहां जाऊं? अगर मैं यीशु मसीह को ना मानूं तो मैं कहां जाऊं? क्योंकि कोई दूसरा नाम ही नहीं है। हर शय उसके द्वारा बनाई गई है और हर शय में वो है। मैं कहां जाऊं? हे मेरे भैया, हे मेरे पड़ोसी, हे मेरे भाई, हे मेरी बहन, अगर यीशु मसीह को मैं अपना सर्वस्व ना मानूं तो मैं कहां जाऊं? कोई रास्ता नहीं है, कुछ दूसरा नाम नहीं है, बता रहा हूं मैं आपको। दिमाग में बस, बसा लीजिए इसको। हर शय को बनाने वाला यीशु मसीह है और हर शय में वो है। आमीन। आप उसको, उससे अपने आप को अलग नहीं कर सकते, कभी नहीं कर सकते। चौथा पढ़िए।
उसमें जीवन था और वह जीवन मनुष्य की ज्योति था। आमीन, आमीन।
आमीन, हालेलुया। वो क्या कहता है? यूहन्ना एक का चार हमने पढ़ा अभी, हमने क्या कहता है कि अनंत जीवन क्या है? कि जो मुझे जानेगा उसको अनंत जीवन मिलेगा। Praise the Lord. और यहां पर यूहन्ना एक का चार क्या कहता है कि उसमें जीवन था और जीवन मनुष्य की ज्योति बन गया। हालेलुया। यीशु मसीह ज्योति के रूप में आपके अंदर है। क्यों है ज्योति के रूप में? ताकि आपके अंदर से अंधकार निकल जाए। कौन आपको भरमा रहा है? कौन आपकी समझ को बंद रख रहा है? कौन सच्चाई को आपके अंदर जाने नहीं दे रहा है? अंधकार। अंधकार का राजा कौन है? शैतान। यीशु मसीह ने धरती पर आकर, इस धरती पर आकर बताया कि शैतान कौन है। हालेलुया। पुराने नियम में शैतान के बारे में नहीं बताया गया इतना जितना नए नियम में शैतान के बारे में बताया गया है। Hello, praise the Lord. ताकि हम उसको जानें, ताकि हम उस ज्ञान को प्राप्त करें और अपने अंदर उस ज्योति को स्वीकार करें, जो ज्योति ना कि सिर्फ हमारे अंधकार को दूर करती है, बस वो ज्योति हमें बुद्धि भी देती है, हमारी समझ को खोलती है। वो ज्योति हमें बताती है कि परमेश्वर की भलाई क्या है। आमीन। परमेश्वर की भलाई क्या है, परमेश्वर का चरित्र क्या है, परमेश्वर का प्रेम क्या है, परमेश्वर का अनुग्रह क्या है।
जैसे हमने कल देखा था रोमियो, रोमियो चौदह का सत्रह कि परमेश्वर का राज्य क्या है, उसकी राज्य क्या है। हालेलुया। रोमन चौदह का सत्रह।
क्योंकि परमेश्वर का राज्य खाना पीना नहीं, परंतु धर्म और मेल मिलाप और आनंद है जो पवित्र आत्मा से होता है।
आमीन, आमीन। धर्म और मेल मिलाप। यीशु मसीह किससे मिलाप कराने के लिए आया था? परमेश्वर से। जब क्रूस पे था यीशु मसीह और जैसे उसने जान दी, पर्दा फट गया मंदिर का। वो बताता है, सूचक है कि हमारा मेल परमेश्वर से हो गया। अभी हमें किसी के द्वारा जाने की जरूरत नहीं है, हम डायरेक्टली परमेश्वर से बात कर सकते हैं। Hallelujah, praise the Lord. अगर कोई आपको बोलता है कि किसी के द्वारा आप जाएं, गुरु के द्वारा जाएं, संत के द्वारा जाएं, नहीं भैया, परमेश्वर है, वो जीवित है, वो कहता है मेरे पास आ मेरे बच्चे, तुझे सिर्फ ज्ञान की जरूरत है, किसी आदमी की जरूरत नहीं है। आपको ज्ञान मिलना चाहिए, ज्ञान ही आपकी ज्योति है। यीशु मसीह ज्योति के रूप में आपके अंदर आ रहा है। Praise the Lord. तो परमेश्वर का राज्य खाने पीने में नहीं है, धर्म और मेल मिलाप में है। इसलिए कोशिश करिए कि आप अपने दोस्तों का, अपने भाइयों का, अपनी बहनों का, अपनी पत्नी का, अपने पति का, अपनी माँ का, अपने बाप का मेल मिलाप परमेश्वर से कराएँ। यही राज्य है, यही उसका राज्य में प्रवेश करने का एक जरिया है, धर्म और मेल मिलाप। अगर आप चाहते हैं कि उसके राज्य में रहे, कितने लोग चाहते हैं कि परमेश्वर के राज्य में रहें हम? अगर आप चाहते हैं कि परमेश्वर के राज्य में रहें तो आपकी रोज आपकी कम से कम ये होनी चाहिए इच्छा, आपका काम होना चाहिए कि आप अपने भाई को, अपनी बहन को, किसी न किसी को परमेश्वर से मिलवाएँ, प्रभु से मिलवाएँ। मैं सच कह रहा हूँ। होशे नबी की पुस्तक क्या कहती है? चार का छह, सुनिए। होशे नबी की पुस्तक क्या कहती है? चार का छह। परमेश्वर क्या कहता है? आपकी अज्ञानता आपको नाश कर कर रही है। सिर्फ संडे के संडे आना ही ज्ञान नहीं है।
मेरे ज्ञान ना बोलने
इसीलिए परमेश्वर ने मुझे बुद्धि दी, मेरे अंदर डाला कि मैं रोज मंडे से लेकर सैटरडे तक आधे घंटे की साढ़े छह सात बजे तक मैं, मैं रखता हूँ, जूम मीटिंग रखता हूँ, रोज रखता हूँ। रोज एक वचन को मैं ग्लोरीफाई करता हूँ, एक वचन को। आप लोग सब लोग नहीं जुड़ रहे हैं, जुड़िए, बहुत लोग जुड़ते हैं। कहाँ कहाँ से लोग जुड़ते हैं हमारे यहाँ, झारखंड, गया से, कहाँ कहाँ से जुड़ते हैं, कर्नाटका, बहुत लोगों से जुड़ते हैं, अ, अमेरिका से भी जुड़ते हैं। जुड़िए।
हाँ, क्या लिखा है होशे का चार का छह?
मेरे ज्ञान के न होने से मे-, मेरी प्रजा नष्ट हो गई।
मेरे ज्ञान की, ज्ञान के ना होने की वजह से मेरी प्रजा नष्ट हो रही है। आपको शैतान बेवकूफ बना रहा है, आपके घर में शैतान काम कर रहा है। क्यों कर रहा है? क्योंकि आपके पास ज्ञान नहीं है। बहुत अंतिम समय में हैं हम लोग। यीशु मसीह कभी भी आ सकता है। इसलिए मेरी इच्छा है कम से कम मेरा पूरा कलीसिया जब यीशु आए तो हम यीशु के साथ जाएं। इसलिए हम मेहनत के लिए तैयार हैं, हम मेहनत करने के लिए तैयार हैं। आप पूरा परिवार आपका मजबूत हो जाएगा। सोचिए कि शैतान आपके परिवार में काम नहीं कर पाएगा। सोचिए आपका जीवन क्या हो जाएगा। सोचिए वो ज्योति आपके अंदर काम करेगी। Praise the Lord. Rose Bible का एक चैप्टर मिनिमम पढ़िए, रोज प्रार्थना करिए, मनन करते रहिए वो वचन को जो आप पढ़ते हैं। नहीं समझ में आता है, घुटने टेकिए, मांगिए उससे परमेश्वर से कि मुझे वचन समझ में आए, मुझे ऐसी बुद्धि दो। Praise the Lord, hallelujah. ये मेरी इच्छा है, ये मेरी प्रार्थना है कि मेरा पूरा कलीसिया मजबूत हो जाए। इसलिए मैं इतनी मेहनत करता हूं, एक एक वचन को लाने के लिए मैं बहुत मेहनत करता हूं, बहुत दिनों तक बैठता हूं, प्रार्थना करता हूं, ताकि ये वचन ये आप तक पहुंचे और सच्चाई आप तक पहुंचे। Praise the Lord, hallelujah. तो वो कौन है? वचन कौन है? मनुष्य की ज्योति है, और ज्योति जो अंधकार को दूर करती है। Praise the Lord. तो यीशु मसीह क्रूसिफाइड होकर तीन दिन के बाद मर के जिंदा हो गए, ताकि हम उस ज्योति को पाएं और उस ज्योति के अनुसार जिएं। कब परमेश्वर आपके अंदर काम करेगा? जब आप विश्वास करेंगे, जब आप उसके मरने पर विश्वास करेंगे, जब आप उसके मर के जिंदा होने पर विश्वास करेंगे, जब आप विश्वास करेंगे कि यस यीशु मसीह मर के जिंदा हुआ है। ये कोई कहानी नहीं है, ये सच्चाई है, ये हकीकत है। आज भी यीशु मसीह की कब्र खाली है। आप जाइए इस्राएल में देखिए, आज भी उसकी कब्र खाली है। मैं कोई कहानी नहीं बता रहा हूं आपको, इसका एविडेंस है। 2024 साल पहले ऐसा घटा था। और आप कहीं भी गूगल वगैरह में जाइए, सबसे ज्यादा बिकने वाली अगर कोई पुस्तक है तो वो है पवित्र Bible. पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा बिकने वाली पुस्तक अगर कोई है तो वो है Bible. इस हकीकत को समझिए, इस Bible को आप लेके चलिए। आज आप इसे लेके चलेंगे, कल ये आपको लेके चलेगी।
इसके अनुसार जिंदगी जीना की कोशिश करिए, ये इसमें सब कुछ है। मैं जो कह रहा हूं समझ में आ रहा है? आपका जीवन आपके हाथ में है। यीशु मसीह आपके लिए मर के जिंदा हो गया। अभी आपके अंदर जीवन काम करना चाहता है, ज्योति काम करना चाहती है। इसलिए आपको उस ज्योति के अनुसार चलना है, आपको उस ज्योति को अपने अंदर लेना है। आपको रोज सुबह अंगीकार करना है कि वो ज्योति मेरे अंदर रहे। प्रार्थना करनी है कि वो पवित्र आत्मा मेरे अंदर रहे, ताकि मैं परमेश्वर के वचन को समझ सकूं। मैं आपको सच बता रहा हूं, परमेश्वर के वचन ही जीवित हैं और वचन ही आपके जीवन में काम कर रहे हैं और कुछ दूसरा नहीं है। बस इन वचनों को सिर्फ सुनिए मत, यहां से लेकर यहां मत निकालिए, यहां से लीजिए और उसको अंदर लेके जाइए इन वचनों को। परमेश्वर से पूछिए, उसकी आत्मा से पूछिए कि मैं कैसे करूं, ये वचन क्या कहता है, वो बताएगा। मैं सच कह रहा हूं, मैं भी आप ही की तरह था पहले। मैं आपको सच कह रहा हूं, मैं बॉलीवुड से जरूर आया हूं, आप ही की तरह बैठता था ऐसे मैं, और मुझे नहीं पता था, नींद आती थी मुझे, पास्टर वचन सुनाते थे, मुझे नींद आती थी, लेकिन मैं रोता था, रोता था कि प्रभु मुझे बुद्धि दे, मुझे समझना है। रोता था, रोता था, और परमेश्वर ने कृपा की मुझ पर। वो आपके जीवन में भी हो सकता है। हालेलुया। प्रभु आपसे बहुत प्यार करता है। हालेलुया। प्रभु पर आपकी कृपा है, याद रखिए। हालेलुया। आज का वचन आपको अच्छा लगा? हालेलुया। बोले यीशु मसीह की, यीशु मसीह की, यीशु मसीह की। प्रभु आपसे बहुत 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 प्यार करता है। हालेलुया। मेरा चैनल है YouTube ministry, Anil Kochar ministry YouTube में है। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो आप देखिए, उसको सब्सक्राइब करिए और दूसरों को शेयर करिए, आप लोगों को बहुत आशीष मिलेगा। हालेलुया।